हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक. आज हम देखने वाले हैं Logical Group के रोटेट इंस्ट्रक्शंस। ये प्रोग्रामिंग में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, बहुत बार इनका हमें यूज करना पड़ता है प्रोग्राम्स लिखते समय, तो इसे हमें बहुत केयरफुली स्टडी करना है। तो चलो शुरू करते हैं रोटेट इंस्ट्रक्शंस। सबसे पहली बात तो रोटेट इंस्ट्रक्शन के अंदर सोर्स और डेस्टिनेशन फिक्स होता है और वो होता है एक्यूमुलेटर, यानी रोटेट इंस्ट्रक्शन परफॉर्म होते हैं only and only on accumulator in 8085 में। ये आपको अच्छे से ध्यान में रखना है। अब रही बात सोर्स और डेस्टिनेशन फिक्स है, इसका मतलब इस कैटेगरी के जो इंस्ट्रक्शन आएंगे उनका एड्रेसिंग मोड इम्प्लिसिट रहेगा, ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है। तो कितने टाइप के रोटेट इंस्ट्रक्शन होते हैं? तो दो टाइप के होते हैं गाइस, और पहला हम स्टडी करेंगे वो है रोटेट राइट। ओके गाइस, तो पहले हम इंस्ट्रक्शन चालू करने से पहले क्यों ना इसका छोटा सा एग्जाम्पल देखा जाए, इक्वेशन डिराइव किए जाए यहीं पे, और देन हम इंस्ट्रक्शन की तरफ बढ़ेंगे। तो आपको सबसे पहले एक्यूमुलेटर के वैल्यू पता होनी चाहिए। तो मैंने यहाँ पे अज्यूम किया है कि a is equal to sixty four H है। सबसे पहले इसे बिट पैटर्न में आपको कन्वर्ट करना है इस नंबर को। तो मैंने ये जो डायग्राम बनाई है ना गाइस, ये एक्यूमुलेटर की है और ये एक्यूमुलेटर की हमारी पहली बिट है जो है ए सेवन। तो ए सिक्स, ए फाइव ऐसे करते करते हम लास्ट बिट तक जाएंगे और वो रहेंगी ए जीरो। ए जीरो को हम लोअर बिट ऑफ एक्यूमुलेटर बोलेंगे, तो ए सेवन को हम हायर बिट ऑफ एक्यूमुलेटर बोलेंगे। इतना आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। अब इस 64 को यहाँ पे अरेंज करेंगे हम, तो 6 कैसे लिखते हैं गाइस, 0 1 1 0, ये हो गया हमारा 6। तो 4 कैसे लिखेंगे, 0 1 0 0, तो ये हो गया हमारा 4। अब इस एक्यूमुलेटर के कंटेंट को हमें रोटेट राइट तो करना है, बट आपको सबसे पहले पता होना चाहिए राइट पोजीशन कौन सी होती है। तो गाइज ये है हमारी राइट पोजीशन, तो ये हमारी लेफ्ट पोजीशन। इस एक्यूमुलेटर के राइट मोस्ट पोजीशन के ऊपर ये हमारी ए जीरो वाली बिट रहती है, इतना ध्यान में रखना है। तो लेफ्ट मोस्ट पोजीशन के ऊपर ए सेवन बिट रहती है, ये जानना बहुत जरूरी है, नहीं तो हमारे इक्वेशन प्रॉपर तरीके से डिराइव नहीं होंगे। अब रोटेट राइट मतलब गाइस क्या होता है पता है, इनमें जो बिट्स है ना उनको आपको रोटेट करना पड़ता है बिट बाय बिट पोजीशन। तो ये जो रोटेट राइट है इस पूरे ऑपरेशन का नाम है rotate right accumulator by one bit position, यानी कि जो बिट जिस पोजीशन के ऊपर है गाइस, यहाँ पे 8 बिट है ना, तो बस उनको राइट साइड में शिफ्ट करना है। रोटेट का मतलब हमारे यहाँ पे शिफ्ट भी होता है। तो ए जीरो है तो उसे राइट साइड में शिफ्ट करो, ए वन है तो उसे राइट साइड में शिफ्ट करो, जस्ट वन बिट पोजीशन उनकी जगह आपको चेंज करनी है। तो कहां से शुरुआत करोगे रोटेट राइट की, जो राइट मोस्ट साइड में जो हमारी बिट है वो सबसे पहले मूव होती है और वहीं से आपको स्टार्ट करना है रोटेट करना। अब जरा सोचो ए जीरो के बिट के ऊपर जीरो स्टोर है तो ये हमारे राइट साइड में चला गया। अब राइट साइड में चला गया तो उसे हवा में तो रहेगा नहीं गाइस, उसे कहीं ना कहीं पे तो टेम्पररी जाना पड़ सकता है ना गाइस, नहीं तो ऐसा तो वो गिर जाएगा। तो देखो गाइस, इसे संभालने के लिए हमारे पास होती है कैरी बिट, और ये सबसे इंपॉर्टेंट है गाइस। जब इसमें रोटेट ऑपरेशन परफॉर्म होता है रोटेट राइट, तो ए जीरो वाली बिट कहाँ पे जाती है, कैरी फ्लैग में जाती है, और यही हमारा पहला इक्वेशन रहने वाला है। तो मैं साइड साइड में इक्वेशन लिखते जाऊंगा कि कैरी फ्लैग में क्या स्टोर हुआ है, ए जीरो वाली बिट। रोटेट राइट ऑपरेशन में ऐसा होता है। ऐसा मान लो कि ये जगह अब खाली हो गई, तो इस जगह पे कौन आएगा? A1 वाली जो बिट है उसके जो कंटेंट है वो राइट साइड में शिफ्ट हो जाएंगे। देखो मैं इसको नीचे लिख रहा हूं, तो ये देखो A1 के कंटेंट कहाँ पे चले गए, A0 के ऊपर चले गए हैं। तो इसका इक्वेशन भी बनेगा ना, तो A0 के ऊपर किसके कंटेंट आए, A1 के कंटेंट आए। तो जस्ट ये जगह खाली होती जा रही है, आपको इसे परफॉर्म करते जाना है बीट बाय बीट। और देखो ऐसे करते करते हम कहाँ तक पहुंच रहे हैं, हम पहुंचेंगे अब गाइज A7 के ऊपर। A7 की बिट कहाँ पे जा रही है, A6 के पोजीशन के ऊपर जा रही है। तो इसका इक्वेशन भी बनेगा ना, देखो A6 के ऊपर कौन सी बिट जा रही है, A7 की बिट उसके ऊपर आ रही है। अब रही बात A7 वाली बिट पोजीशन खाली है, तो यहाँ पे भी तो कोई आना चाहिए ना। तो बहुत सिंपल सी बात है गाइस, ये जो A0 नाम की बिट है जो कैरी में चली गई थी, वो सेम बिट अब यहाँ पे भी आती है। देखो ऐसा घूम के, मतलब ऐसा सर्कुलर मोशन में A0 यहाँ पे भी आएगा। तो बस इसका इक्वेशन भी हम लिख देंगे और ये हमारा हो गया दूसरा इक्वेशन। तो पहला इक्वेशन हमारा ये है गाइस, कैरी फ्लैग में स्टोर होता है A0 के कंटेंट, और A0 के कंटेंट मतलब जो भी 0 और 1 होगा वो A7 के तरफ भी जाता है। ये हमारे दो इक्वेशन हो गए। बट ये जो बीच में इतना कुछ लिखा है मैंने, इतने थोड़ी इक्वेशन लिखने पड़ेंगे, इसका हमको जनरल इक्वेशन बनाना पड़ेगा। देखो कैसे बनाते हैं, इसमें से कोई भी एक इक्वेशन चूज कर लो। जैसे कि मैंने A3 और A4 वाला इक्वेशन चूज कर लिया है। तो जो छोटी बिट है उसे आपको n मानना है। देखो मैंने a लिखा है, 3 इसमें छोटा है तो इसे मैंने n माना है, और इसका यूज करके, इस n का यूज करके ये वाली बिट आपको बनानी है। तो सिंपल सी बात है गाइस, यहाँ पे क्या बनेगा, n में अगर मैं 1 मिला दूं तो n प्लस वन मिलेगा। तो ये हो गया हमारा जनरल इक्वेशन। आप कहीं पे भी पुट करके देख सकते हैं, जैसे कि पहली वाली ए एन को अगर ए जीरो मानो तो जीरो प्लस वन कितना होता है गाइस, वन होता है। अब ये जनरल इक्वेशन से गाइस हम यहाँ का कोई भी इक्वेशन जस्टिफाई कर सकते हैं। तो इसी चीज को बोलते जितना हमने यहाँ पे लिखा है इसे रोटेट राइट कहा जाता है। तो क्या इसका कोई शॉर्टकट है? यस शॉर्टकट है गाइस, चलो हम वो देखते हैं। देखो let A is equal to sixty four H हमारे कंटेंट है, इसे जस्ट पहले आपको तो बाइनरी में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो मैंने जानबूझ के जो लास्ट वाली बिट है ना उसको ग्रीन कलर में रखा है। तो ये जो लास्ट बिट है यही हमारे राइट मोस्ट साइड में है। तो इस बिट को यहां से हटा दो गाइज और जस्ट इस नंबर के आगे लिख दो। ओके, यहाँ पे मैंने लिखा नहीं है, इसको हटा दो और इसके आगे लिख दो। तो जो बाकी के बिट हैं कहाँ पे शुरू हो रहे हैं, 0 1 1 ना, बस इसके यहाँ पे लिख दो, खत्म। जो भी कुछ बना है गाइज यही हमारा रोटेट राइट ऑपरेशन का रिजल्ट है। जब हम किसी नंबर को रोटेट करते हैं राइट में हो या लेफ्ट में, तो ऐसे हमको रिजल्ट मिलेंगे। तो उसे आपको फिर से हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना है। तो अल्टीमेटली यहाँ पे ए में क्या स्टोर हो गया, थर्टी टू एच स्टोर हो गया। तो ये हमारा शॉर्टकट तरीका है और इसके पहले हमने जो भी देखा है वो हमारा डिटेल वाला तरीका है, ठीक है। सो आपको ये शॉर्टकट तरीका भी याद रखना है और ये डिटेल वाला तरीका भी याद रखना है, दोनों इंपॉर्टेंट है। अब रोटेट राइट से होता क्या है, देखो गाइस मैंने यहाँ पे सिक्सटी फोर एच लिखा था, ये एक इवन नंबर था। इवन नंबर को अगर आपको हाफ करना है तो जस्ट उसे रोटेट राइट करो। देखो यहाँ पे थर्टी टू एच मिला है। कोई भी इवन नंबर लो हेक्साडेसिमल का, आपको हमेशा उसके कंटेंट हाफ में मिलेंगे रोटेट राइट करने से। अब दूसरा इसका यूज है गाइस कि इससे लास्ट बिट हम सेपरेट कर सकते हैं एक्यूमुलेटर की। अगर यहाँ पे जीरो है तो जीरो कैरी में आता है, वन होता तो वन आता। इससे आप इवन और ऑड नंबर है या नहीं है गिवन नंबर, ये भी आप चेक कर सकते हैं। सिंपल सी बात है, बाइनरी नंबर में लास्ट पोजीशन अगर वन है तो ऑड नंबर है और जीरो है तो इवन नंबर है। रोटेट राइट इस इंस्ट्रक्शन का यूज करके हम गिवन हेक्साडेसिमल नंबर या गिवन बाइनरी नंबर इवन है कि ऑड है ये भी हम चेक कर सकते हैं। इसलिए इंस्ट्रक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये जस्ट एग्जाम्पल था, डेमोन्स्ट्रेशन था गाइज। इसके बिहाफ में कौन सा इंस्ट्रक्शन हमारे यहाँ पे अवेलेबल है वो चेक करते हैं। तो हमारे पास इंस्ट्रक्शन का नाम है गाइज RRC. ये हमारा एक्चुअली रोटेट राइट एक्यूमुलेटर वाला इंस्ट्रक्शन है। अब इसका लिखेंगे हम लॉन्ग फॉर्म, ये इंपॉर्टेंट है गाइज क्योंकि इससे हमें सेंटेंस बनाने पड़ते हैं। Rotate right accumulator by one bit position, just one bit position से आपको डेटा शिफ्ट करना है तो इसका हम यूज करते हैं। डिटेल्स जान लेते हैं, जैसे कि ग्रुप तो ऑफकोर्स लॉजिकल रहेगा गाइज। एड्रेसिंग मोड मैंने पहले ही बता दिया है कि सब कुछ यहाँ पे फिक्स है, सोर्स डेस्टिनेशन एक्यूमुलेटर रहने वाले हैं तो इम्प्लिसिटी रहने वाला है, तो इम्प्लिसिट का लेंथ जो होती है वो वन बाइट होती है। और देखो गाइस फॉर्मेट, तो जो हमने थोड़ी देर पहले जो इक्वेशन डिराइव किया है ना, वही इक्वेशन यहाँ पे आपको लिखना है। देखो ए एन प्लस वन वाली बिट यानी कि हाई ऑर्डर वाली बिट कहाँ पे शिफ्ट होती है गाइस, लो ऑर्डर बिट की तरफ शिफ्ट हो जाती है। तो ये जनरल इक्वेशन आपको लिखना है, एक्यूमुलेटर की high order bit low order इसमें शिफ्ट होती है। ठीक है, जो हमारी लो ऑर्डर बिट है यानी कि ए जीरो राइट मोस्ट वाली जो बिट है ना हमारी, वो जाती है ए सेवन के ऊपर। सिर्फ ए सेवन के ऊपर ही गई थी क्या वो? नहीं, वो कैरी के तरफ भी गई थी। तो ये हो गए हमारे तीन इक्वेशन और इसी को आपको एक्सप्लेन करना है, यानी कि आपको थ्योरेटिकली लिखना है। और बहुत सिंपल सिंपल वर्डिंग है गाइस, जैसे देखो this instruction rotate right the content of accumulator by one bit position. तो ये जो हमने पहला इक्वेशन लिखा है ना, उसी के लिए हमने ये सेंटेंस बनाया है। तो ये सेंटेंस हमने बनाया कहाँ से गाइस, इसके लॉन्ग फॉर्म से, दैट्स इट। तो आपको ऐसा डिटेल में लिखना नहीं है कि हायर ऑर्डर वाली जो बिट्स होती है वो लो ऑर्डर बिट में जाके शिफ्ट हो जाती है, उससे अच्छा ये सिंपल सा सेंटेंस लिख दो यहाँ पे, this instruction rotate right the content of accumulator by one bit position. Okay, अब इन दोनों के बारे में लिखो। ए जीरो को मैंने आपको बोला था क्या कहते हैं इसे, low order bit of accumulator is shifted to high order bit यानी A seven of accumulator as well as the carry flag. ये देखो दोनों जगह पे जाती है, इतना आपको जस्ट ध्यान में रखना है। दैट्स इट गाइस, खत्म। और इसके बाद कोई फ्लैग अफेक्ट होता है अदर देन कैरी? नहीं, only carry flag is affected. इतना कुछ आपको यहाँ पे लिख देना है। अब रही बात इसके कितने इंस्ट्रक्शन बनते होंगे, इसका जस्ट एक इंस्ट्रक्शन बनता है गाइज, आप कोई भी वैल्यू ले सकते हैं यहाँ पे। तो मैं जानबूझ के यहाँ पे इवन नंबर ले रहा हूँ। ओके, अगर ऑड नंबर लेते हैं तो आप आंसर गेस नहीं कर पाओगे, ऐसा नहीं गेस नहीं कर सकते, कर सकते हैं। फिलहाल आपको जस्ट यहाँ पे इवन नंबर लेने हैं ताकि हम श्योर हो जाए कि इसका आंसर क्या आने वाला है। तो ट्वेंटी एच को अगर रोटेट करोगे ना, आंसर ऑफकोर्स टेन एच आने वाला है। हेक्साडेसिमल का ट्वेंटी का अगर हाफ कर दोगे तो आपको टेन एच मिल जाएगा।
सो, इसे आपको सॉल्व कैसे करना है, तो आपके पास दो तरीके हैं। मैंने शॉर्टकट तरीका बताया, या तो वो यूज करो, या जो मैंने आपको बिट डायग्राम बना के बताई थी वैसा भी आप वन बाय वन बिट कर सकते हैं। अब अगर ये जस्ट हाफ मार्क के लिए है तो आप डायरेक्ट ऐसा कर सकते हो। गाइस सबसे पहले तो आपने इसको एक्यूमुलेटर के कंटेंट को बाइनरी में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। तो ये हमारी राइट मोस्ट बिट है। ये जो हमारी राइट मोस्ट बिट है उसको जस्ट इस नंबर के आगे लिख दो गाइस, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिख दिया, और रिमेनिंग जितने भी बिट हैं इसके पीछे लिख दो। दैट्स इट गाइस, जो भी कन्वर्ट हो जाएगा वो हमारे कंटेंट रहेंगे आफ्टर RRC. तो अल्टीमेटली क्यारी में गाइज ये हमारी बिट स्टोर हो गई, ये लास्ट वाली यहाँ पे, और एक्यूमुलेटर के कंटेंट हो गए eight ten H, that's it. तो आफ्टर RRC आपको रिजल्ट मिलेगा A is equal to ten H. तो मेरे ख्याल से इतना आपको समझ गया होगा। इतना ही लिखना है आपको वन मार्क के लिए अगर एक क्वेश्चन आता है एग्जाम में तो। इसके यूजेस थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं, इसका हमें काम प्रोग्रामिंग में है, एग्जाम में लिखने की जरूरत नहीं है गाइस ये। जैसे कि पहला use, RRC separate the last bit of the accumulator to check given number is even और ऑड। एक्चुअली हमें ये प्रोग्रामिंग में यूज करना है। देखो अगर ये एक्यूमुलेटर है, इसकी लास्ट बिट आपको सेपरेट करनी है, इसी से तो आइडेंटिफाई होगा ना कि गिवन नंबर इवन है कि ऑड है। जीरो होगा तो इवन, वन होगा तो ऑड। उसके लिए हम RRC वगैरह यूज करते हैं। और दूसरा यूज मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं आपसे, it is use to half the content of even hex number divided by two. उसी का मतलब डिवाइड बाय टू करना हो आपको कोई भी हेक्साडेसिमल नंबर, स्पेशली इवन वाला, तो भी आप इसका यूज कर सकते हैं। तो आई होप सो कि आपको इतना समझ गया होगा। गाइज इसी से इंस्पायर होकर हमारा एक नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है। इंस्ट्रक्शन का नाम रहेगा rotate right accumulator by one bit position through carry, यानी कि जो डेटा शिफ्ट होता है बिट बाय बिट वो कैरी के थ्रू होता है, और जस्ट एक इक्वेशन में चेंजेस रहेंगे वहां पे। और ये वाला सेकंड इक्वेशन ए जीरो की जगह वहां पे जस्ट कैरी रहेगा। तो वो भी इंस्ट्रक्शन हम देखने वाले हैं, तो बस आपको इसको अच्छे से देखना है, समझना है, और ए जीरो की जगह मैं कैरी लिखूंगा, बस इतना ध्यान में रखना है। उस इंस्ट्रक्शन के तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको एक टास्क दे रहा हूँ। एक नंबर लो एक्यूमुलेटर में कोई भी, मैंने जस्ट आपको सी एट एच लिखा है, और इसके ऊपर आपको RRC परफॉर्म करना है एक्यूमुलेटर के अंदर। तो इस बार आप एक्यूमुलेटर की वैल्यू क्या लोगे, सी एट एच लोगे, तो आपको एक रिजल्ट मिलेगा और वो कहाँ पे स्टोर होगा, एक्यूमुलेटर में, नोट करो, ठीक है। अब आपको एक्यूमुलेटर के नए कंटेंट मिले हैं, इसके ऊपर फिर से RRC परफॉर्म करो नए वाले एक्यूमुलेटर के कंटेंट के ऊपर। अगेन आप एक्यूमुलेटर की वैल्यू नोट करो। अब ये जो नई वैल्यू आई है एक्यूमुलेटर की, उसके ऊपर आप थर्ड टाइम RRC परफॉर्म करो, ओके गाइस। और उसके बाद आप ये नए कंटेंट नोट करो और लास्ट टाइम अगेन एक बार RRC परफॉर्म करो इस कंटेंट के ऊपर, नए वाले एक्यूमुलेटर के ऊपर, और देखो कि एक्यूमुलेटर की वैल्यू क्या आती है। चेक करना गाइस खुद होके, आप कोई भी नंबर यहाँ पे ले सकते हैं, और फाइनल आंसर क्या आता है एक्यूमुलेटर का जरूर मुझे कमेंट करके जरूर बताना। इसका यूज हमें प्रोग्रामिंग में करना है। तो आई होप सो कि आप ये कर लोगे और आपको कभी ना कभी करना है, और यहीं पे बेटर रहेगा जानने के लिए कि फोर टाइम RRC करने के बाद क्या आपको रिजल्ट मिलता है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन की तरफ गाइज। मैंने ऑलरेडी आपको हिंट दी है कि नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन हमारा RRC से ही इंस्पायर है, बस नाम बन जाएगा rotate right accumulator by one bit position through carry. बस एक जगह पे गाइज चेंज है, बाकी जैसे का वैसा रहेगा। तो इंस्ट्रक्शन का अगर लॉन्ग फॉर्म चेंज हुआ तो इंस्ट्रक्शन दिखने में भी तो चेंज होगा। येस ऑफ कोर्स गाइस, तो हमारा इंस्ट्रक्शन मॉडिफाई बन के बन जाता है RAR. देखो यहाँ पे कैरी आया है बट कैरी के लिए कोई भी यहाँ पे लेटर वगैरह नहीं आया है, तो इसलिए आपको बहुत अच्छे से इसे याद रखना है। RRC में कैरी से रोटेट नहीं होता है बट RAR में होता है, थोड़ा सा आपको इसको प्रॉपर तरीके से ध्यान रखना पड़ेगा। बाकी चीजें सेम है गाइस, ग्रुप लॉजिकल ही रहने वाला है, एड्रेसिंग मोड इम्प्लिसिट ही रहने वाला है और लेंथ भी हमारी वन बाइट ही रहेंगी। और यहाँ पे जो फॉर्मेट है वो भी सेम है गाइस, मतलब कि जो हायर बिट्स होती है वो लो ऑर्डर बिट की तरफ चली जाती हैं, बस एक जगह पे डिफरेंस है। बस गाइस कैरी के कंटेंट ए सेवन पोजीशन के ऊपर आते हैं। पहले कैरी की जगह यहाँ पे क्या था, ए जीरो वाली बिट थी हमारी, लो ऑर्डर बिट थी, यहाँ पे जस्ट कैरी बिट है और उसके बाद जो हमारी लोअर बिट है वो तो कैरी में जा ही रही थी। तो ऐसा कुछ यहाँ पे होता है, बस एक इक्वेशन, बीच वाला इक्वेशन जस्ट चेंज है और बस अब उसको वर्डिंग में लिखना है। लॉन्ग फॉर्म ही तो हमारा जो पहला इक्वेशन है उसका सेंटेंस है, this instruction rotate right the content of accumulator by one bit position through the carry flag, इतना आपको लिखना है। और ये दो इक्वेशन को आपको समझाना है गाइस, जैसे कि low order bit of accumulator A zero is shifted to carry flag, मैंने ये थर्ड वाले इक्वेशन के बारे में पहले लिख दिया है। उसके बाद देखो guys, content of carry flag shifted to high order bit of the accumulator, ये सेकंड वाले को मैंने यहाँ पे समझाया है। तो ऐसा हो गया हमारा इसकी थ्योरी गाइस, बस ये इक्वेशन में चेंजेस हुए हैं, ज्यादा कुछ हुआ नहीं है और ओनली हमारा कैरी फ्लैग अफेक्ट होगा। अब एग्जाम्पल दो लेते हैं हम यहाँ पे, क्योंकि अभी आपको कैरी के कंटेंट भी पता होने चाहिए रहते हैं। तो RAR हमारा एग्जाम्पल हो गया, वही सेम हमने चीजें यहाँ पे रखी हैं। और देखो गाइस कैरी बिट मैंने यहाँ पे जीरो रखी है, जानबूझ के मैंने अलग अलग कलर यूज कर रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि यहाँ पे क्या हो रहा है। तो सबसे पहले मैंने इसे कन्वर्ट कर दिया है बाइनरी में और देखो ये हमारी राइट मोस्ट बिट है जो जीरो है। अब खास बात पता है क्या गाइस, अगर कैरी बिट और लास्ट वाली बिट अगर सेम रही तो ये इंस्ट्रक्शन का कोई अलग रिजल्ट नहीं मिलता है, जैसा RRC का मिलता है बिल्कुल वैसे का वैसे ही मिलता है। अगर ये दोनों अलग अलग रहे तो ही आपको रिजल्ट थोड़े से अलग मिलते हैं। सो आफ्टर RAR अब क्या होता है पता है, ये जो हमारी कैरी बिट है गाइस वो कहाँ पे जाती है, ए सेवन पोजिशन के ऊपर जाती है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे पहले लिख दिया, जो हमने शॉर्टकट टेक्निक यूज की थी ना इसके पहले, मैं उसी का यूज कर रहा हूँ। इसके पहले यहाँ पे कौन आ रहा था पत-, पता है गाइस, ये ग्रीन वाली बिट आ रही थी, यानी कि ए जीरो कंटेंट आ रहे थे ना यहाँ पे। अब मैंने यहाँ पे कैरी के कंटेंट लिए हैं, बाकी जैसे के वैसे नंबर आपको यहाँ पे लिखने हैं। देखो मैंने यहाँ पे लिख दिए सब कुछ नंबर यहाँ पे, तो अल्टीमेटली हमारा जो नंबर बन गया वो हो गया वन जीरो एच। आप देख सकते हैं इसके पहले भी RRC कर रहे थे तो वन जीरो एच ही आ रहा था, बट यहाँ पे ऐसा क्यों हुआ पता है, क्योंकि हमने यहाँ पे सब कुछ चीजें सेम रखी हैं, carry bit last bit की पोजीशन सेम रखी, इसलिए आपको आंसर वही मिला। अगर यहाँ पे कैरी में वन होता गाइस तो आपको न-, अलग आंसर मिलता, बस इतना आपको ध्यान में रखना है। तो अब होता क्या है इससे देखो, अब कैरी में जो आती है बिट वो होती है लास्ट वाली बिट हमारे इस एक्यूमुलेटर की, तो इसलिए मैंने यहाँ पे ग्रीन कलर में रखा है। तो कैरी में ए जीरो वाली बिट आती है। ओके, अगर इस जगह पे गाइज वन होता ना तो यहाँ पे वन भी आ सकता था, ये भी आपको अच्छे से ध्यान में रखना है। एक्यूमुलेटर की वैल्यू ज़्यादा चेंज हुई नहीं गाइज, वो टेन एच ही रही है, इतना आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे आप कौन सी वैल्यू अज्यूम करते हैं, कैरी में कौन से लेते हैं, एक्यूमुलेटर में कौन से लेते हैं, उस हिसाब से आपको अलग अलग आंसर यहाँ पे मिल सकते हैं। तो चलो दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। RAR ही एग्जाम्पल रहेगा हमारा, और इस बार मैं कैरी की बिट लेता हूँ वन। ओके, सबसे पहले आपको इसे कन्वर्ट करना पड़ेगा बाइनरी में, तो मैंने बाइनरी में कन्वर्ट कर दिया है। और जरा देखो आफ्टर RAR क्या होता है गाइज, ये जो वन है वो हमारे इस पोजीशन के ऊपर आ जाता है, यानी कैरी बिट इस पोजीशन के ऊपर आ गई है, बाकी सब कुछ एक एक पोजीशन सरक गए हैं, दैट्स इट। और उसके बाद आप देखो इसे कन्वर्ट करोगे तो आपको डिफरेंट आंसर मिल रहा है। अभी यहाँ पे आंसर क्या है, नाइनटी एच आया है, और कैरी में क्या स्टोर होगा, ये वाली लास्ट बिट अगेन मैं कह रहा हूँ गाइस, यहाँ पे वन होता तो यहाँ पे भी वन वगैरह जरूर आता था, और एक्यूमुलेटर की कंटेंट यहाँ पे चेंज हो गए हैं। तो ऐसे होता है RAR. अगर आपको RRC समझा है तो मुझे नहीं लगता कि RAR डिफर है गाइस, जस्ट एक इक्वेशन चेंज है, क्योंकि यहाँ पे जो bit by bit position shift होती है ना वो कैरी के थ्रू होती है, ठीक है। और गाइस ये सब कुछ एक साथ फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में हो जाता है, आपको इसे अलग अलग ट्रीट नहीं करना इक्वेशन को, सब एक साथ एग्जीक्यूट हो जाता है, ऐसा ही आपको अज्यूम करना है। सो गाइज ये थे हमारे रोटेट राइट वाले इंस्ट्रक्शन। आई होप सो कि आपको दोनों इंस्ट्रक्शन समझ गए होंगे। अगर ये समझा है तो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन भी आपको बहुत अच्छे से समझ जाएगा। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन की तरफ। इंस्ट्रक्शन देखने से पहले हम यहाँ पे पहले एग्जाम्पल स्टडी करेंगे। ऑफकोर्स यहाँ पे भी सोर्स एंड डेस्टिनेशन एक्यूमुलेटर रहने वाला है, बस ये दूसरा इंस्ट्रक्शन का एग्जाम्पल रहेगा और वो है रोटेट लेफ्ट। ओके गाइस, तो इसमें भी आपको किसके कंटेंट पता होने चाहिए, एक्यूमुलेटर के। मैंने थर्टी टू एच लिया है। सबसे पहले इसे मैं बिट बाय बिट पोजीशन में कन्वर्ट कर देता हूँ। देखो तो ये है हमारा थ्री और इसके बाद मैंने यहाँ पे लिखा है टू। ओके गाइस, इसके बाद राइट और लेफ्ट साइड कौन सी है ये जानना बहुत ज़रूरी है। और अब ये रोटेट लेफ्ट है ना, तो लेफ्ट मोस्ट पोजीशन के ऊपर कौन सी बिट है और उसके कंटेंट क्या है वो जानना बहुत ज़रूरी है। तो लेफ्ट मोस्ट बिट जो हमारी वो ए सेवन है गाइस, और उसके ऊपर जीरो, इसलिए मैं इसको अलग कलर पे यहाँ पे रखा है। तो रोटेट लेफ्ट भी यहाँ पे भी वन बाय बिट पोजीशन ही होता है, इसलिए मैंने यहाँ पे इसका पूरा नाम लिखा है rotate left accumulator by one bit position. तो यहाँ पे सबसे पहली बिट जो शिफ्ट होती है वो ए सेवन वाली होंगी। ये बाहर निकली है लेफ्ट साइड में जाने के लिए, ऐसे जाएंगे तो नीचे गिरेंगे ना गाइस, तो इसे कैच करने के लिए हमेशा कौन रहेगा, कैरी रहेगा। यानी कि जो हमारा पहला इक्वेशन यहाँ पे डिराइव्ड होता है कैरी में स्टोर होता है ए सेवन, ये आपको ध्यान में रखना है। आपको इंस्ट्रक्शन लिखते समय इक्वेशन आपको लिखने पड़ते हैं। तो ये जगह खाली हो गई ऐसा समझो। तो इस जगह पे कौन आएगा गाइस, ए सिक्स आया ना, तो ए सिक्स के कंटेंट कहाँ पे चले गए, ए सेवन में। तो बस मैंने यहाँ पे ऐसा लिख दिया है। तो ऐसे करते करते आपको यहाँ तक लास्ट बिट तक यहाँ पे आना है।
तो लास्ट पोजीशन पे क्या होगा, देखो गाइज यहाँ पे ए जीरो की बिट कहाँ पे चली गई है, ए वन में, देख सकते हैं यहाँ पे हमने इक्वेशन यहाँ पे लिख दी है। अब रही बात ये पोजीशन खाली हुई है, यहाँ पे तो कोई आया नहीं है, तो कौन आता है, जो लेफ्ट मोस्ट साइड में था वो तो कौन था ना गाइज, ए सेवन था, तो ए सेवन के कंटेंट यहाँ पे आएंगे। सो ये हो गया हमारा दूसरा इक्वेशन गाइज। यहाँ पे क्या हो रहा है देख सकते हैं आप, ए सेवन वाली बिट कहाँ पे जाती है, ए जीरो के ऊपर। ये दो इक्वेशन आपको लिखने पड़ते हैं, थोड़ा सा ध्यान में रखना। तो ए सेवन वाली बिट कैरी फ्लैग में तो जाती है, ए सेवन वाली बिट ए जीरो पोजीशन के तरफ भी शिफ्ट होती है, इतना ध्यान में रखना है। ये जो बीच में लिखा है इसका जनरल इक्वेशन बनाना है, और मैंने आपको हिंट बताई है कैसे बनाते हैं। कोई भी इक्वेशन सिलेक्ट कर लो, कोई भी, तो मैंने यहाँ पे ये सिलेक्ट किया है ए फोर और ए थ्री वाला। जो छोटी बिट है उसे n मानो, मतलब कि मैंने थ्री को रिप्लेस कर दिया n से, और इसी का यूज करके आपको फोर बनाना है। तो n में कितना मिलाने के बाद फोर मिलेगा, वन मिलाने के बाद, तो बन गया हमारा जनरल इक्वेशन। तो ये तीन इक्वेशन आपको आगे जाके लिखने हैं रोटेट लेफ्ट वाले इंस्ट्रक्शन के लिए। ओके, तो क्या इसकी भी कोई ट्रिक है? ऑफकोर्स ट्रिक है गाइस। देखो a is equal to thirty two H है, आपको जस्ट पता करना है कि लेफ्ट मोस्ट वाला एलिमेंट कौन सा है, ये है ना, इसे जस्ट आपको पीछे लिख देना है। देखो देखो मैंने यहाँ पे लिख दिया है और अब ये यहाँ से हट गया है, तो ये जो बाकी की जो चीजें बची है ना गाइस वो इसके आगे लिख दो, खत्म। तो ये जो हमारा नंबर मिला है आपको देख सकते हैं आप सिक्सटी फोर एच मिला है। दैट्स इट गाइस, एक्यूमुलेटर में स्टोर हुआ है सिक्सटी फोर एच। तो इसके भी यूजेस हैं। अगर आपको एक्यूमुलेटर की फर्स्ट बिट सेपरेट करनी है तो आप रोटेट लेफ्ट इंस्ट्रक्शन का यूज कर सकते हैं। इससे हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कंटेंट ऑफ एक्यूमुलेटर पॉजिटिव है कि नेगेटिव है। जीरो है तो पॉजिटिव है, वन है तो नेगेटिव है, ये भी आपको पता है। और दूसरा यूज देखो गाइस, अगर आपको इवन एक्यूमुलेटर के कंटेंट को डबल करना है यानी कि मल्टीप्लाई बाय टू, तो आप रोटेट लेफ्ट का यूज कर सकते हैं। तो प्रोग्रामिंग में ऐसे प्रोग्राम आगे आ सकते हैं गाइस, तो आपको थोड़ा सा इसके बारे में भी ध्यान में रखना है। इवन नंबर की बात कर रहे हैं हम, ऑड नंबर की नहीं। तो बढ़ते हैं हमारे इंस्ट्रक्शन की तरफ। इंस्ट्रक्शन का नाम बन जाता है गाइस RLC. पहले हमने RRC देखा, ये है RLC। लॉन्ग फॉर्म जानना बहुत जरूरी है। Rotate left accumulator by one bit position. इसके बाद जो ग्रुप है वो लॉजिकल है, इंप्लिसिट एड्रेसिंग मोड है और लेंथ है वन बाइट रहेंगी। और देखो इक्वेशन जो थोड़ी देर पहले हमने डिराइव किया ना वही लिखने हैं। देखो जो लोअर बिट है गाइज वो हायर बिट पोजीशन की तरफ शिफ्ट हो जाती है और इसके बाद जो पहली बिट है यानी गाइज ए सेवन ये जाती है ए जीरो पोजीशन के ऊपर और साथ ही साथ में सेम बिट जाती है कैरी फ्लैग में। ये ध्यान रखना बहुत जरूरी है। इक्वेशन कभी-कभी याद होते नहीं है तो आपको वो एग्जाम्पल से इक्वेशन बनाने पड़ते हैं। इसकी वर्डिंग वगैरह बहुत ईजी है गाइस लिखना। देखो this instruction rotate left the content of accumulator by one bit position, जैसा लॉन्ग फॉर्म वैसा ही लिखना है और ये सेंटेंस हमारे पहले इक्वेशन का है। अब रही बात ए सेवन के बारे में लिखना है। High order bit of accumulator यानी A seven is shifted to low order bit A zero of accumulator as well as to carry flag. जो इक्वेशन लिखा है वही वर्डिंग मैंने यहाँ पे लिखा है। क्या कोई फ्लैग अफेक्ट होते हैं? बस only carry flag is affected. इसके बाद एग्जाम्पल लिखना है गाइस, तो आप कोई भी चीज लिख सकते हैं यहाँ पे। तो let A is equal to twenty H. जरा सोचो इसके कंटेंट डबल होंगे क्योंकि ये हमारा इवन नंबर है, तो हमें पहले से आंसर पता है इसका 40h इसका आंसर आना चाहिए। सबसे पहले इसे कन्वर्ट कर दो गाइज बाइनरी में और लिख दो आफ्टर RLC। ये जो हमारी पहली बिट है वो चली जाएंगी लास्ट पोजीशन के ऊपर। बस ये नंबर को हटा के इसके पीछे लिख देना है और आपको मिल जाएगा हमारा आंसर। आप देख सकते हैं 40। रही बात कैरी फ्लैग में क्या स्टोर हुआ है, तो ये वाली पहली बिट 0 और हमारे एक्यूमुलेटर के कंटेंट कौन से रह गए 40H, that's it. तो ऐसा हमारा ये छोटा सा एग्जाम्पल है गाइज। इसके ऊपर 1 मार्क का अलग से क्वेश्चन आता है और यहाँ पे भी आप ऐसा सिंपल तरीके से भी इसे सॉल्व कर सकते हैं। चाहे तो प्रीवियस स्लाइड में मैंने जैसे कन्वर्ट किया है डायग्राम बना के, वैसा भी आप कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड है वेटेज के हिसाब से देख के, ठीक है। तो अब रही बात कि इसके यूजेस क्या हैं, तो मैंने ऑलरेडी डिस्कस करके आपको बताया है। RLC separate first bit of the accumulator to check given hex number is positive और नेगेटिव। एक्यूमुलेटर की पहली बिट अगर 0 है तो पॉजिटिव है और अगर 1 है तो वो निगेटिव नंबर है, दैट्स इट गाइस। और उसके बाद इसका दूसरा यूज है, it is use to double the content of even hex number multiply by two C का मतलब होता है। तो प्रोग्रामिंग में काम आता है, इसलिए मैंने यहाँ पे पहले से आपको बता दिया है। तो आई होप सो कि अगर आपको ये समझ गया है तो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन भी आपको अच्छे से समझ जाएगा। इंस्ट्रक्शन का नाम जस्ट रहने वाला है rotate left accumulator by 1 bit position through carry. इसे भी हम गाइस कैरी के थ्रू शिफ्ट कर सकते हैं, तो बस एक ही जगह पे डिफरेंस रहेगा। और ये हमारा सेकंड इक्वेशन, इसके जगह पे जस्ट गाइस कैरी फ्लैग रहेगा, बाकी सब कुछ सेम यहाँ पे रहने वाला है, जस्ट वर्डिंग में आपको बत-, लिख के बताना है। तो ये हमारा इंस्ट्रक्शन RLC से ही इंस्पायर रहेगा, पूरा लॉन्ग फॉर्म लिख देंगे, rotate left accumulator by 1 bit position through carry, और थोड़ा सा उसे मॉडिफाई करना पड़ेगा, इंस्ट्रक्शन बन जाता है हमारा RAL। ओके, कैरी लिख के नहीं कहीं पे, बट ये थ्रू कैरी से रोटेट होता है, इतना ध्यान में रखना है। सब चीजें यहाँ पे सेम है गाइज, यहाँ तक लेंथ, उसके बाद फॉर्मेट यहाँ तक भी सेम है। इसके बाद क्या होता है, तो जो ए सेवन वाली बिट है ना वो रिप्लेस हो गई हमारे कैरी बिट से और वो स्टोर होती है ए जीरो पोजीशन के ऊपर, और इसके बाद ए सेवन फिर से वापस आती है और वो स्टोर होती है कैरी फ्लैग में। ये सब इक्वेशन एक साथ एग्जीक्यूट होते हैं गाइज, आपको इसे अलग अलग ट्रीट करने की जरूरत नहीं है। अब वर्डिंग में लिखना है, पहले इक्वेशन की वर्डिंग यानी लॉन्ग फॉर्म ही होता है। This instruction rotate left the content of accumulator by 1 bit position through the carry flag. Okay, और अब लिखो इसके बारे में या तो इसके बारे में कोई भी आप एक चीज चूज कर सकते हैं। High order bit of accumulator यानी A seven is shifted to carry flag, मैंने लास्ट वाले पहला लिखा है, और इसके बाद content of carry flag is shifted to low order bit of the accumulator, यानी कि ए जीरो पोजीशन के ऊपर वो शिफ्ट हो जाती हैं। और उसके बाद एग्जाम्पल लिखना है आपको, तो RAL हमारा एग्जाम्पल, आपको कंटेंट पता होने चाहिए और, और एक चीज के कंटेंट पता होने चाहिए और वो है कैरी फ्लैग के। तो यहाँ पे जीरो है, देखो गाइस ये कैरी बिट कहाँ पे जाएंगी, ए जीरो पोजीशन के ऊपर जाएंगे, इतना आपको ध्यान में रखना है। सबसे पहले कन्वर्ट कर दो बाइनरी में, और अब देखो आफ्टर RAL क्या होता है गाइस, ये कैरी की जो जीरो बिट है वो लास्ट पोजीशन पे जाती है, यानी कि ए जीरो पोजीशन पे वो चली गई। तो बचे हुए नंबर जैसे कि वैसे आपको यहाँ पे लिख देने हैं, दैट्स इट। इसे कन्वर्ट कर दो गाइस और आपको आंसर मिल गया H, ठीक है। तो क्यारी में जो स्टोर हुआ ना वो होता है अब जीरो। कौन सा गाइज, ये ए सेवन पोजीशन वाली बिट यहाँ पे स्टोर हो जाती है। एक्यूमुलेटर कंटेंट वैसे के वैसे थे। मैंने जैसे अर्लियर आपको बताया था कि अगर ये वाली बिट क्यारी की और अगर ए सेवन वाली बिट अगर एक्यूमुलेटर की सेम रहती है तो कोई फर्क नहीं है RAL और RLC में, ठीक है। बट अगर कंटेंट चेंज हो जाते हैं, आप कैरी कंटेंट अलग लेते हैं, एक्यूमुलेटर कंटेंट अलग रखते हैं, तो आपको अलग अलग आंसर मिल सकते हैं। जैसे कि RAL यहाँ पे मैंने ट्वेंटी एच ही लिखा है गाइज, और देखो कैरी बिट यहाँ पे वन रखी है, कन्वर्ट कर दो और उसके बाद आफ्टर RAL देखो मैंने यहाँ पे वन लिखा है। तो इसके पहले यहाँ पे क्या आ रहा था गाइज, ये वाली बिट आ रही थी, है ना, तो यहाँ पे अब वन आ रही है। इसके बाद जैसे का वैसा नंबर और आपके आंसर थोड़े से चेंज तो होने ही वाले हैं। तो कैरी बिट में ए सेवन वाली बिट आती है और एक्यूमुलेटर में जो भी हमारे ऑपरेशन का रिजल्ट है वो यहाँ पे स्टोर होता है। तो I hope so कि आपको ये चारों के चारों इंस्ट्रक्शन समझ गए होंगे। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से और प्रोग्राम पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है, स्पेशली RRC और RLC, इनका यूज हम बहुत बार करेंगे गाइस। तो आज के क्लास के लिए इतना ही गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye, thank you guys.